दोस्तों आज हम बताएंगे कोई भी EHT को किसी भी टीवी में कैसे लगाए। हाँ दोस्तों, आज की जो वीडियो है टीवी मैकेनिक के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, very important video for TV mechanic. किसी भी नंबर के EHT को कोई भी टीवी पर लगा सकते हो। हाँ दोस्तों, can EHT of any number be installed on any TV. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूं और प्लीज़ मेरे चैनल में अगर आप नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Let's start the video. Before that I have a request to subscribe my channel and thank you so much. तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि आपके पास जो टीवी आया हुआ है उसका EHT ख़राब है और उस नंबर का EHT आपको मार्केट में नहीं मिल रहा है, आप सीधा किट बदल देते हो और किट बदलने से ज़्यादा खर्च पड़ जाता है, इसमें कस्टमर भी खुश नहीं होते हैं और कोई कोई कस्टमर तो बोलता है कि छोड़ दो, हम टीवी नहीं बनाएंगे। तो दोस्तों आज के बाद आपको किट बदलने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा, कोई भी EHT रहे और कोई भी टीवी रहे आप आराम से लगा सकते हो। इस वीडियो को देखने के बाद आप पूरा वीडियो को देखो, आप समझोगे तभी आप ये चीज़ कर पाओगे, ठीक है, क्योंकि आप पढ़ाई करोगे तभी एग्जाम में पास होगे, किसी का देख के आप कभी नहीं समझ पाओगे। तो चलिए आज मैं आपको इस वीडियो में गारंटी देकर बताता हूं कि आज आप अगर पूरा वीडियो को देखोगे तो आप आराम से कोई भी EHT को कोई भी किट में लगा दोगे। तो दोस्तों कोई भी EHT को किसी भी किट में लगाने से पहले आपको ये जानना जरूरी है कि उस EHT में 14 प्लस वोल्ट और 14 माइनस वोल्ट ये उस EHT में है या नहीं है। अगर उस EHT में है तो आपको 14 प्लस 14 माइनस दोनों वोल्ट वाला ही EHT लेना है, चाहे वो कोई भी नंबर का रहे, या तो फिर इसका जो पोल जो खूंटा होता है इसका पोल उस EHT से ना मिले फिर भी आप लगा सकते हो। लेकिन आपको ये जानना जरूरी है कि 14 प्लस और 14 माइनस दोनों का रहना जरूरी है, क्योंकि आपको जो मैं दिखा रहा हूँ ये LG TV का दिखा रहा हूँ और ये जो डायग्राम है आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, 6006M और 6006N का EHT है, ठीक है, ये LG TV का है। और दूसरा EHT मैं आपको दिखा रहा हूँ ये भी LG TV का है और इसका नंबर है 6002K और 6002X, ठीक है। दोनों EHT LG TV का है, लेकिन ये दोनों अलग अलग EHT है। इसका पोल भी नहीं मिलेगा, जो नीचे का पोल आप देख सकते हो इसका पोल भी नहीं मिलेगा, और इसका आप डायग्राम देख सकते हो ये भी नहीं मिल रहा। देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोनों का, तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं 6006N का मैं दिखा देता हूँ आपको। तो इसका पहला नंबर जो पोल है आप देख सकते हो, तो यहाँ पर ये जो फर्स्ट नंबर पोल है नंबर 1, ये आपका कैलेक्टर में आता है 1803 D जो ट्रांजिस्टर रहता है उसके कलेक्टर में आता है, ठीक है, एक नंबर वाला। 2 नंबर वाला ये B plus है, मतलब इनपुट 110 वोल्ट इनपुट हो रहा है। जो पावर सेक्शन से 110 वोल्ट सप्लाई मिलता है वो वोल्ट यहाँ पर 2 नंबर पिन पे आता है, ठीक है। ये 1 नंबर पिन है और ये 2 नंबर पिन है, ये 3 नंबर है, ये 4 नंबर है। तो 3 नंबर पिन को आप देख सकते हो, ये प्लस 14 वोल्ट जो वर्टिकल आईसी होते हैं उस वर्टिकल आईसी में प्लस 14 वोल्ट जाता है। और ये 4 नंबर पिन आप देख सकते हो, ये वर्टिकल आईसी में जाता है माइनस वोल्ट, ठीक है, नेगेटिव वोल्ट। और आप 5 नंबर पिन को देख सकते हो, ये 5 नंबर पिन 180 वोल्ट जो बेस किट में जाता है, पिक्चर ट्यूब के बेस किट में 180 वोल्ट जाता है। और ये 6 नंबर आप देख सकते हो, ये 6 नंबर ग्राउंड है। और 7 नंबर ये खाली है, NC लिखा हुआ है, 7 और 8 दोनों खाली है। और 9 नंबर आप देख सकते हो, ये FC है। और 10 नंबर है HTR, मतलब हीटर है, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन ये वाला आप देख सकते हो, ये जो 6002 और 6002X का जो EHT है, ये भी LG TV का है फ्रेंड्स। और इसका जो फर्स्ट नंबर है ये कलेक्टर में आता है और इस EHT का भी फर्स्ट नंबर कलेक्टर में आता है, ठीक है, 1803 ट्रांजिस्टर के। और 2 नंबर पिन आप देख सकते हो यहाँ पर 180 वोल्ट है, ओके। लेकिन इसका 2 नंबर पिन आप देख सकते हो इनपुट 110 वोल्ट इनपुट हो रहा है। और इसका 3 नंबर पिन जो है आप देख रहे हो प्लस बी है, मतलब 110 वोल्ट इनपुट हो रहा है, ठीक है। और इसका आप डायग्राम देख सकते हो, ये तीनों पोल एक साथ कनेक्ट किया हुआ है। और इसका जो है आप देख सकते हो इसका 2 पोल के साथ कनेक्ट किया हुआ है। और इसका आप देख सकते हो ये 1 नंबर और 2 नंबर के साथ कनेक्ट किया हुआ है, 3 नंबर के साथ ये कनेक्ट नहीं है, लेकिन इसमें 3 नंबर के साथ कनेक्ट है, मतलब तीनों पिन में कंटिन्यूटी दिखाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन इसमें -14 वोल्ट है, -+14 वोल्ट है, मतलब ये वर्टिकल सेक्शन में जाता है, इसका जो सप्लाई है वर्टिकल सेक्शन में जाता है। और चाइना टीवी में आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये चाइना टीवी का है, इस EHT का नंबर है 1010, ये 4014 के, ठीक है। तो इस EHT से वर्टिकल में सप्लाई नहीं जाता है, क्योंकि पावर सेक्शन से ही 24 वोल्ट सप्लाई दिया जाता है। और ब्रांडेड टीवी में आपको EHT से ही सप्लाई दिया जाता है, जो वर्टिकल आईसी में सप्लाई जाता है वो EHT से दिया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो आपको ये सब कुछ भी नहीं देखना है, इसका पोल आपको देखना है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि इसका पोल कहाँ कहाँ पर है और इसका पोल कहाँ कहाँ पर है, ये आपको जानना जरूरी है। और इसका जो 14 वोल्ट प्लस वर्टिकल सेक्शन में जा रहा है और बस यही चीज़ देखना है कि दोनों EHT से 14 वोल्ट प्लस मिलता है कि नहीं आपको, ठीक है। अब आप किस तरह से लगाओगे, तो आपको किस तरह से लगाना है मैं बताता हूँ। तो अगर इस EHT के जगह आप इस EHT को लगाते हो तो मान लीजिए एक ईंट आपके पास है, तो आपको इसी तरह लगा देना है। और आपको क्या करना है, जो पिन जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर लिखा हुआ है सारा पिन, तो जो पिन इसके साथ मिल जाता है, दोनों पिन में जो मिल जाता है उसको छोड़ देना है, और जो पिन नहीं मिल रहा है आपको उस पिन को काट देना है, ठीक है। यहाँ जो प्रिंट है प्रिंट को काट देना है, ब्लेड से आपको डिस्कनेक्ट कर देना है और आपको वायर से उसका कनेक्ट कर देना है, ठीक है। अब रहा बात कि अगर आपका ये प्रॉब्लम हो जाए कि इसका जो होल है, इसका जो छेद है उसके साथ EHT adjust नहीं हो रहा है, ठीक है, इसका पिन एडजस्ट नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है, तो आपको क्या करना है, ड्रिल मशीन से इसको होल कर लेना है, मार्कर से मार्क कर देना है कि कहाँ कहाँ पर इसको होल करना है, और आप उसको ड्रिल मशीन से होल कर सकते हो। अगर आपके पास ड्रिल मशीन नहीं है तो आप टेस्टर को घुमा घुमा कर भी इसे होल कर सकते हो। इस तरह से होल करके उसको सेट करके आप पिन को हटाकर एक दूसरे के जगह लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स इसी तरह दूसरा EHT को आप लगा सकते हो। मैंने कई टीवी में लगाया हूँ, मुझे कोई टेंशन नहीं है कि मैं EHT नहीं है तो मैं मार्केट में ढूंढता रहूँगा। मैं कोई भी EHT को लगा देता हूँ। सिर्फ मैं क्या देखता हूँ दोस्तों, सिर्फ मैं ये देखता हूँ कि वर्टिकल सेक्शन में सप्लाई जाता है कि नहीं जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों 10-10 जो चाइना किट में लगा हुआ रहता है EHT, ये सब 14 इंच, 21 इंच, 29 इंच, कोई भी मतलब कितना भी इंच रहे आप उसमें यूज कर सकते हो EHT को एक दूसरे की जगह, ठीक है। तो इसमें क्या फ़ायदा है दोस्तों, इसमें देखिए, इसमें यहाँ पर 110 वोल्ट इनपुट हो रहा है और आप देखिए 3 नंबर को भी ओक में लगा सकते हो। अगर आपका चौड़ाई में बड़ा हो जाता है, हॉरिजॉन्टल में पिक्चर बड़ा हो जाता है, तो आप उसको छोटा कर सकते हो, 5 नंबर पे लगा सकते हो, 6 नंबर पे लगा सकते हो। अगर आपका छोटा हो जाता है तो आप 3 नंबर पे लगाकर बड़ा कर सकते हो। तो इसमें ये बहुत फ़ायदे है। ये EHT बहुत ही चालू EHT है, ये हर किट में अभी लगा हुआ रहते हैं चाइना किट में। और दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि EHT को किस तरह से लगाया जाता है एक दूसरे के जगह, अगर उसका पोल नहीं मिलता फिर भी। तो आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, और मेरे चैनल में अगर आप नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो thank you so much दोस्तों।